आप सभी को नमस्ते, जितने भी लोग जुड़ चुके हैं मेरे पेज के माध्यम से, जितने भी लोग देख रहे हैं, सबको गुड मॉर्निंग। तो पहले समझिए कि हमने क्यों लिखा है। बहुत लोग को लग रहा है कि गाने के मामले में आकर के लिखी है, तो बहुत सारे लोग नेगेटिव कमेंट कर रहे हैं, जो ठीक किया है, फन्ना किया है, चिन्ना किया है। तो पहले मैटर जानिए कि क्या मैटर है। एक मैटर उखड़ा हुआ है, हम गाने के मामले के लिए नहीं लिखे हैं कि मेरे बारे में चढ़ाता है कि अंतरा सिंह ने हई गा दिया, अंतरा सिंह ने हौ गा दिया। गाने के लिए हम कभी लाइव नहीं आते हैं, क्योंकि जब आदमी गाना गाने लगता है तो दो चार न्यूज तो ऐसे ही मार्केट में दौड़ते रहता है, उसके लिए कोई परवाह नहीं है। अब गाने के मामले में अंतरा सिंह को अगर कहे कि अंतरा सिंह फन्ना गाई, अंतरा सिंह चिन्ना गाई, तो चल सकता है। हम कभी लाइव आके बोल भी नहीं सकते कि मेरे बारे में ऐसे न्यूज क्यों बनाए, क्योंकि गाने के मामले में सबका चलते ही रहता है हर लाइन में। लेकिन अब अंतरा सिंह का गाना छोड़ करके राजनीतिक में कोई ला दे, कोई अब न्यूज बना देगा कि अंतरा सिंह ने हई गाया हो गया, तो ठीक है कि भाई प्रचार ही ना कर रहे हो, दो रुपया कमा रहे हो मेरे ही नाम से, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अब अंतरा एक मैटर है जो जिनको नहीं पता है, एक मैटर चल रहा है कि उ लोग का अपने आपस में झगड़ा है, अपने परिवार में ही झगड़ा है। लेकिन ये सब ये सब फालतूपन है ना भाई, किसी को बदनाम कर रहा है, किसी की इज्जत के साथ खेल रहा है, किसी लड़की की इज्जत के साथ। इसका मतलब तुम्हारे पास, तुम लोग के पास मदद के लिए कोई लड़की अगर रो के आएगी तो तुम लोग यही सिला दोगे और उसको बदनाम करोगे कि उसकी मदद करोगे? बताइए कितना गंदा बात है। तब तो तब तो होगा कि किसी को प्रॉब्लम भी होगा तो यूट्यूब पे आकर के या अपने फेसबुक पे आकर के नहीं रो सकती है, या प्रॉब्लम नहीं बना बता सकती है। बताएगी तो वो दूसरा बात हो कर देता है ये लोग। कल मुझे ही कोई प्रॉब्लम होगा, लड़की भी रो रही है तो इसका भी कोई साथ नहीं दे रहा है, गंदा प्रभाव पड़ेगा। हम किसी को बदनाम कर रहे हैं, यहाँ यही काम है कि अपने इंडस्ट्री की इंडस्ट्रीज की लड़की को बदनाम करेंगे। हमको तो खुशी होती है कि सारे लोग अपना काम कर रहे हैं, सबका हक है आगे बढ़ने का। कौन नहीं पैसा कमा रहा है इस लाइन में? नए नए बहुत सारी लड़की नए नए लड़के का गाना हिट कर रहा है, तो हमको तो खुशी ना है कि भोजपुरी इंडस्ट्रीज बढ़ रहा है। सबको खुशी होती है कि चलिए एक गाने वाले आए, सबका स्वागत होता है। वैसे हम कंप्लेन कर दिए हैं, और लोग कंप्लेन करें या ना करें, लेकिन हमने तो कंप्लेन कर दिया है, क्योंकि किसी लड़की की इज्जत की सवाल है, इज्जत का सवाल है, इसलिए हमने कंप्लेन किया है। गाने के मामले में तो आज तक हम कंप्लेन नहीं किया, इज्जत का बात आता है तो ही हम कंप्लेन करते हैं। और दो से तीन दिन में इसको पता चल जाएगा। जब सुने हमको बहुत हंसी आ रही थी कि बताइए आ, कि गाली का जहाँ तक सवाल है सोशल मीडिया पे, तो ये बहुत आसान है किसी को गाली दे देना। तो हम उनको समझाएं कि सोशल मीडिया पे जब भी आप कुछ करते हैं तो सबको नहीं अच्छा लग सकता है, लेकिन हाँ सोशल मीडिया पे ये देखिए कि सौ आदमी है, सौ आदमी के लिए आप ये चीज कर रहे हैं तो उसमें से दस आदमी नहीं सुनना चाहा और गलत कमेंट किया और नब्बे आदमी को अच्छा लगा और दस आदमी को नहीं अच्छा लगा, तो नब्बे आदमी को जो अच्छा लग रहा है वो काम कीजिए, तो ही आपका कल्याण है। नहीं तो वो दस आदमी के कारण आपका जीवन खराब हो जाएगा। दस आदमी के फेर में आदमी रहेगा तो किसी का भी जीवन बर्बाद हो सकता है। गाली गलौज सुन करके सबको पड़ता है गाली। जो लोग ये मतलब सोशल मीडिया से जुड़ा है आ, सबको गाली पड़ता है। तो गाली कोई बड़ी बात नहीं है अभी के समय में। वो नेतागिरी से लेकर के अभिनेतागिरी से लेकर के सिंगरगिरी तक सबको गाली मिलता है इस लाइन में। आ, मोदी जी हो गए, नेतागिरी में ही चली जाइए, मोदी जी को इतना गाली मिलता है, लालू जी को इतना गाली मिलता है, नीतीश जी को इतना गाली मिलता है। तो हम लोग तो कलाकार हैं, तो वो लोग क्या करेंगे, कुछ नहीं, क्योंकि जनता से ही है तो आ, क्या करेंगे, कुछ नहीं। कोई उनको पसंद करता है, कोई उनको पसंद करता है, तो कोई नहीं करता है। तो वैसे ही कलाकारी में ही है, राजनीतिक और आ, कलाकारी ज्यादा फर्क नहीं है। राजनीतिक में जिस तरह से होता है यहाँ भी ऐसे ही है, किसी को कोई पसंद है, किसी को नहीं पसंद है। तो हम तो यही कहेंगे कि हाँ, हम तो समझ रहे हैं कि कलाकारी में ऐसे ही होता है, कोई किसी को पसंद होता है। हम ही आज गाना निकालेंगे तो दस आदमी को पसंद होगा, पांच आदमी को नहीं पसंद होगा। तो इसका मतलब पांच आदमी के कारण दस आदमी का ये नहीं ना ये कर देगा, आदमी रोक देगा। तो यही होता है, नहीं तो जीवन बर्बाद हो जाएगा, नहीं तो आदमी घर पे बैठ जाएगा, तो वो दस आदमी तो काम नहीं देगा ना। तो राजनीतिक और कलाकारी में ज्यादा फर्क नहीं है मेरे हिसाब से।